साला गुजराती में लिख रहा है। नमस्कार दोस्तों, मैं Devendra Ameta स्वागत करता हूं आपका RPSC ADDA के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। जैसा कि हमारी राजस्थान कला और संस्कृति का जो पार्ट चल रहा है दोस्तों, उसमें हम कल तक चर्चा कर चुके थे आपके राजस्थान की चित्र शैलियों से जुड़े हुए जितनी भी संस्थाएं और चित्रकार थे उनको लेकर, और आज मैं उपस्थित हूं आपके सामने एक और नए टॉपिक को लेकर जो कि हमारा राजस्थान की प्रथाएं एवं रिवाज से जुड़ा हुआ टॉपिक है। बहुत छोटा टॉपिक है, मात्र दो या तीन दिन में इसको अपन ले लेंगे, लेकिन बढ़िया वाला टॉपिक है दोस्तों, और इससे कितनी बार बढ़िया वाले क्वेश्चन निकलते हैं तो एक बार इसको मैं थोड़ा चर्चा करूंगा आपसे। अपना जो टॉपिक है दोस्तों उसका नाम है यहां पर प्रथाएं एवं रिवाज। जैसा कि कल मुझे बच्चे कह भी रहे थे, गुड इवनिंग सभी को, जितने भी मित्र लाइव आए हैं सभी को, स्वाति जैन जी, सरिता विश्नोई, भरत कुमार जी, हैदर अली जी। <clears throat> आज केमिस्ट्री की क्लास लगी थी पर कब लगी समझ टाइम पे। अच्छा, केमिस्ट्री के लिए बोल रहे हो। अरिजीत सिंह जी बिल्कुल नमस्ते सर आपको। तो शुरू करते हैं अपनी क्लास को बिना टाइम वेस्ट किए। और अपनी जो क्लास है दोस्तों ये है हमारी क्लास कौन सी, तो ये है आपकी राजस्थान की प्रथाएं, जिसमें आपकी कुप्रथाएं भी इंक्लूड है। मैंने प्रथाएं वर्ड यूज किया है केवल, प्रथाएं एवं रिवाज। बहुत आसान सा टॉपिक है दोस्तों और इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है और क्वेश्चन भी बढ़िया वाले निकल जाते हैं यहां से कई बार। तो चर्चा करते हैं अपने टॉपिक की और शुरू करते हैं क्लास को। देखो, राजस्थान की प्रथाओं और रिवाज की बात करें दोस्तों तो आप जानते हैं प्रथाएं और रिवाज दोनों का संबंध कहीं न कहीं हमारी लोक संस्कृति से जुड़ जाता है। कैसे जुड़ता है? जैसे मान लीजिए अपने कोई बच्चा पैदा हुआ तो उस बच्चे से जुड़े हुए कितने संस्कार हैं अपने, यानी कि जो उससे जन्म से लेकर या मृत्यु तक जितने भी संस्कार आपके किए जाएंगे सोलह संस्कार, वो सोलह संस्कार भी कहीं न कहीं अपने रिवाज और प्रथाओं का हिस्सा है। कोई आदमी मरा है तो उस मरने के बाद में उसके लिए जो अपने आ, कह सकते हैं निश्चित कार्यक्रम है जो उसको अपने को करने ही पड़ेंगे, फॉलो करने ही पड़ेंगे, वो अभी आपके प्रथाओं और रिवाज के अंतर्गत काउंट किए जाते हैं। कुछ ऐसे नियम या आप कह सकते हो कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन जो समाज ने बना दिए हैं अपने लिए, वो भी कहीं ना कहीं अपने प्रथाओं और रिवाज के अंतर्गत काउंट किए जाएंगे। यानी कि प्रथा और रिवाज की कोई एग्जैक्ट डेफिनेशन तो अपने पास नहीं हो सकती और ना ही कोई दे सकता है। बस इतनी सी बात है कि जो समाज के द्वारा निर्धारित किए गए रूल्स एंड रेगुलेशन, नियम कायदे हैं, उनको पालन करना आपका प्रथा और रिवाज का हिस्सा है, या वो आपके प्रथा और रिवाज में काउंट किए जाते हैं। कई प्रथाएं हैं देखो अपने पास, कई प्रथाएं हैं दोस्तों अपने पास, और अगर इन प्रथाओं की चर्चा करते हैं तो इन प्रथाओं में सबसे पहली प्रथा मैं आपके सामने लेकर उपस्थित हूं। यहां पे बहुत बढ़िया प्रथा है आपकी, और आप सभी ने डेफिनेटली इसका नाम सुन रखा होगा। नाम आता है डावरिया प्रथा।
नाम आता है दोस्तों डावरिया प्रथा। और आप में से एक भी बच्चा ऐसा नहीं होगा जिसने डावरिया का नाम नहीं सुना हो। देखो होता क्या था डावरिया को समझना थोड़ा, क्योंकि इससे कई सारा मैटर अपना निकल जाएगा। जैसे मान लीजिए ये कोई आपके एक राजा साहब हैं और इन राजा साहब के यहां पे क्या होगा कि राजा साहब की आपकी एक कन्या है, यानी कि इस राजा की हमारे यहां पर एक कन्या आप मान लो, समझने के लिए बस थोड़ा सा, एक राजा साहब है, इन राजा साहब की एक कन्या है यानी कि राजकुमारी, और राजकुमारी है तो राजकुमारी जब विवाह के लायक होगी शादी करनी पड़ेगी दोस्तों, बिल्कुल नॉर्मल सी बात है। इसकी शादी करना तय हुई और शादी करना जब तय होती है तब क्या होगा कि जवाई सा आए, शादी कर ली और जब बारात जाने लगी तब यहां पर आपके इस कन्या को राजा साहब के द्वारा ढेर सारा दहेज दिया जाता था। आप जानते हो पहले हाथी घोड़े हीरे जवाहरात काफी सारी चीजें प्रदान कर दी जाती थी, यहां की तक की कि आपके गांव के गांव और जागीरे की जागीरें इन्हें दहेज में दे दी जाती थी। अपने पास मारवाड़ का बढ़िया उदाहरण है, आप सभी जानते हैं, जो अपने आ, आ, <clears throat> राव चूड़ा थे मारवाड़ वाले, उन राव चूड़ा को मंडोर का किला दहेज में दिया गया था इंदा प्रतिहार के द्वारा। यानी कि दुर्ग, जमीन, आपकी जायदाद, पैसे वैसे, धन गहने, कुछ भी चीजें होती थी वो दहेज में दे दी जाती थी। अब यहां पर इन अचल संपदाओं के साथ में ही एक चीज आपकी और दी जाती थी, वो क्या दी जाती थी दोस्तों? दहेज में दी जाती थी कुंवारी कन्याएं। और कुंवारी कन्याएं कौन सी होती थी? ये आपकी कुंवारी दासियां हुआ करती थी। यानी कि राजा महाराजा के द्वारा जब अपनी पुत्री का विवाह किया जाता था तो इस विवाह में दिए जाने वाले दहेज में यहां पर कुछ कुंवारी दासियां दहेज में प्रदान की जाती थी। और जब ये कुंवारी दासियां आपकी दहेज में प्रदान की जाती थी तब होता क्या था, देखो समझना, ये कुंवारी दासियां जब शादी करके इस लड़की के ससुराल पहुंचती, यानी कि राजकुमारी के ससुराल में, तब इन्हें यहां पर क्या कहा जाता था? इन्हें यहां पर डावरिया कहा जाता था। लैंग्वेज पे ध्यान देना, इन्हें डावरिया कहा जाता था, यानी कि कुंवारी दासियां जिनको दहेज में दे दिया जाए वो डावरिया थी आपकी। अब होता है क्या था दोस्तों कि ये डावरिया जो कि आपकी गई है कन्या के ससुराल, यानी कि जवाईसा के यहां पे, जब ये जवाईसा के यहां पर गई और सपोज मान लो कि जवाईसा को इसमें से कोई कुंवारी कन्या आपकी पसंद आ गई, काफी बार होता था, जैसे अपने पास कई सारे उदाहरण है अपने राजस्थान के इतिहास में भी। जैसे मान लीजिए जो जवाईसा है ससुराल में, इन जवाईसा को अगर कोई लड़की पसंद आ गई इन कुंवारी दासियों में थे, तब जवाईसा क्या करते थे? जवाईसा इसको अपनी उपपत्नी के रूप में रख लिया करते थे। मैं वर्ड यूज नहीं करूंगा, आप अच्छे से समझ रहे हैं कि मैं किस शब्द की ओर इशारा कर रहा हूं।
जवाईसा उसको अपनी उपपत्नी के रूप में रख लिया करते थे। जवाईसा क्या करते, उससे खुश होते तो उसको कुछ अधिकार दे देते थे। जैसे क्या अधिकार, जैसे मान लीजिए उसको अधिकार दे दिए कि भैया आप सोने के गहने पहन सकती हो, आप अच्छे कपड़े पहन सकती हो, और दासियों की हेड का जो पद है वो भी उसको दे दिया जाता था। मतलब आप कह सकते हो कि इन कुंवारी डावरियों में से अगर जवाईसा को कोई लड़की पसंद आ जाती तो उसको अपनी पत्नी की तरह ट्रीट करना स्टार्ट कर देते थे, और ट्रीट करना स्टार्ट कर देते थे तब उसको तब उसको क्या कहा जाता था, तब उसको पासवान कहा जाता था। मैंने दो वर्ड आपके सामने यूज कर दिए हैं, दोनों को समझना। पहला वाला वर्ड क्या यूज किया मैंने, डावरिया। डावरिया क्या होता है? डावरिया होता है आपका राजा महाराजा के द्वारा दहेज में दी गई कुंवारी दासियां डावरिया कहलाती है। जब ये डावरियां आपके ससुराल जाती और वहां पर इनमें से कोई बढ़िया वाली कन्या अगर पसंद आ जाती तब वो जवाईसा क्या करते थे कि इनको आपके गहने वगैरह पहनने की आज्ञा प्रदान कर देते, इनको अपनी दूसरी पत्नी की तरह ट्रीट करना स्टार्ट कर देते। तब तब ये आपके जवाईसा के यहां पर लड़की क्या कहलाती थी? पासवान कहलाती थी, पासवान कहलाती थी। दहेज और आपकी जो डावरिया प्रथा है दोनों सेम नहीं होती है। दहेज में आपकी चीजें दी जाती है और डावरिया जो है वो दहेज में प्राप्त चीज है, दोनों में बहुत अंतर है। इसीलिए मैं हर बार बोलता हूं लैंग्वेज पे ध्यान दिया करो। दहेज आपका क्या होता है? शादी के बाद पिता द्वारा प्रदान की गई अपनी पुत्री को वस्तु है जिसमें चल अचल संपत्तियां हो सकती है, लेकिन जो वस्तु दी गई है इसका नाम यहां पर क्या है? डावरिया। यानी कि कुंवारी कन्या जो दहेज में दी गई है वो डावरिया कहलाती थी, और वही डावरिया आगे जाकर जवाईसा के यहां पर जब इसको उपपत्नी की तरह ट्रीट करना स्टार्ट कर दिया जाता तब ये पासवान कहलाती थी। बात अभी खत्म नहीं हुई अपनी, और समझना। जब आपकी पासवान यहां पर जवाईसा के यहां पे उपपत्नी अथवा दूसरी पत्नी की तरह रहने लग जाती, गहने पहनने की आज्ञा मिल जाती, अच्छे कपड़े पहनने की आज्ञा मिल जाती, और यहां तक कि केवल फेरे नहीं होते थे इससे, बाकी इसको लगभग सारे अधिकार मिल जाते थे। लगभग अधिकार से मेरा मतलब क्या है, इसको संतान उत्पत्ति का अधिकार भी होता था। यानी कि राजा की या जो जवाईसा है आपके जिनसे शादी करके राजकुमारी आई थी उसकी या उन जवाईसा की इस उपपत्नी को संतान उत्पन्न करने का अधिकार भी होता था, और वो संतान किसकी होती थी? इन्हीं जवाईसा की हुआ करती थी। लैंग्वेज पे ध्यान देना, फिर से बोल रहा हूं, जवाईसा जिसको अपने पासवान बनाया है उससे संतान उत्पन्न करने का भी इसको अधिकार दे दिया जाता था, बस इसको ऑथेंटिक रूप से पत्नी का दर्जा नहीं दिया जाता था। इसी कारण आपने देखा होगा अपने राजस्थान में कई सारे दासी पुत्रों का जिक्र आता है, कई सारे दासी पुत्रों का जिक्र आता है, कई सारी दासी पुत्रियों का जिक्र आता है। जैसे आपने नाम सुन रखा होगा चाचा मेरा, वो भी आपके दासी पुत्र की कैटेगरी में आते हैं। बनवीर का नाम आपने सुन रखा होगा, बनवीर भी आपकी दासी पुत्र की कैटेगरी में आता है। यानी कि इन्हीं पासवानों की संतान ऐसे लड़के हुआ करते थे। काफी बार क्या होता था दोस्तों कि ये पासवान के पुत्र भी बहुत ज्यादा ताकतवर हो जाया करते थे, तो ये जो आपका मूल वारिस होता था कहीं ना कहीं उसको मारकर भी गद्दी को हथिया लेते थे। जैसे अपने बनवीर का उदाहरण अपने पास लेटेस्ट बढ़िया उदाहरण है। बनवीर जो कि आपके हमारे मेवाड़ के पृथ्वीराज सिसोदिया यानी कि उड़ना राजकुमार, उन उड़ना राजकुमार का दासी पुत्र था और उस दासी पुत्र के द्वारा आपके विक्रमादित्य जी की हत्या करके गद्दी को हत्या ली गई थी चित्तौड़ की। तो ये सारा मैटर जो है वो अपने दासी पुत्रों से जुड़ता है। आप जानते हो कि ये जो दासी पुत्र होते हैं दोस्तों, जो कि आपके पासवानों की संतान हुआ करते थे, इन्हें क्या कहते थे? इन्हें अनोरस संतान कहा जाता था। इन्हें अनोरस संतान के अलावा दासी पुत्र भी कहा जाता था। और अगर मैं थोड़ी और ज्यादा चर्चा करूं तो आप जानते हैं मेवाड़ी में इनके लिए कुछ आ, अलग से शब्द भी यूज किए जाते हैं जिनका जिक्र मैं यहां पे आपसे नहीं करूंगा। यानी कि अनोरस संतान अथवा दासी पुत्र के रूप में इनको देखा जाता था। तो मैंने आपसे क्या चर्चा की है दोस्तों, समझना कि अपने यहां पर पहली पहली प्रथा देखी मैंने, डावरिया प्रथा की चर्चा की आपसे। डावरिया प्रथा दहेज में दी गई कुंवारी कन्याएं हुआ करती थी और उन कुंवारी कन्याओं में से किसी को अगर उपपत्नी का दर्जा जमाई सा दे देते थे तब यह आपकी पासवान कहलाती थी, जिसे गहने पहनने की आज्ञा होती थी। और इस पासवान से उत्पन्न पुत्र आपके अनोरस संतान अथवा दासी पुत्र के रूप में जाने जाते थे। दत्तक पुत्र नहीं है। दत्तक पुत्र एक्चुअली क्या होता है दोस्तों, जैसे मान लीजिए किसी के कोई संतान नहीं है, अगर गोद ले ले किसी बेटे को तब वो आपका दत्तक पुत्र कहलाता है, यानी कि गोद लिया हुआ बेटा। लेकिन ये दासी पुत्र है, इसको अपन दत्तक पुत्र नहीं बोल सकते। थोड़ा और समझना, देखो डावरिया प्रथा, डावरिया प्रथा के बाद में अगर चर्चा करूं दोस्तों तो यहां पर एक प्रथा और आती है अपने पास। कौन सी प्रथा? प्रथा का नाम आता है दोस्तों त्याग प्रथा। और त्याग प्रथा भी बड़ी एंटिक त्याग प्रथा है आपकी। देखो होता क्या था त्याग में, <clears throat> जैसे मान लीजिए त्याग में होता क्या था, देखो बिल्कुल गोद लेने को दत्तक पुत्र कहते हैं अपन, दासी पुत्र अलग होता है, जैसा कि मैं चर्चा कर चुका हूं आपसे। तो यहां पे थोड़ा समझना, बिल्कुल रावणा राजपूत की उपाधि भी इनको मिली हुई है और रावणा राजपूत के अलावा ध्यान रखना इनको आपके मेवाड़ी में गोला भी कहते हैं। तो ये सारा अपना बहुत लंबा चौड़ा मैटर है, इतनी चर्चा मैं नहीं करूंगा। यहां पे देखिए अपने पास जो अगली प्रथा है कौन सी है, त्याग प्रथा है। और त्याग प्रथा की जब बात करते हैं दोस्तों तो इसका नाम कहीं ना कहीं आप यूं समझ रहे होंगे कि सैक्रिफाइस करना या ऐसी कोई चीज से होगा। यहां पर त्याग का मतलब ये नहीं है दोस्तों। त्याग का मतलब क्या है देखो समझना थोड़ा, मैं डेफिनेशन नहीं लिख रहा हूं, केवल समझना।
जैसे मान लीजिए कि यहां पर आपका <clears throat> यहां पर आपके फिर से एक राजा साहब है और ये राजा साहब क्या कर रहे हैं कि अपनी कन्या की शादी कर रहे हैं। राजा साहब जो क्या कर रहे हैं, अपनी कन्या की शादी कर रहे हैं और इन्होंने अपनी कन्या की शादी की है। तो कन्या की शादी करने के लिए आप समझ सकते हो कि जवाई साहब को बारात लेके पहुंचना पड़ेगा। जवाई साहब बारात लेके पहुंचे, बारात लेके पहुंचे, शादी हो गई। शादी होने के बाद विदाई का कार्यक्रम आपका आयोजित हुआ और विदाई जब आपकी लड़की की हो रही है, समझना क्या कह रहा हूं, जो विदाई जब आपकी इस लड़की की हो रही है, जैसे मान लीजिए ये आपके पोल है ठाकुर सा की, जहां से आपकी बारात अब अंतिम रूप से वापस ससुराल जा रही है। बारात आ गई, शादी हो गई, शादी होने के बाद विदाई हो रही है। विदाई होते टाइम क्या होता दोस्तों कि जिन राजा साहब ने अपनी कन्या की शादी की है, इन राजा साहब के साम्राज्य में या इनके दरबार में कई सारे चारण रहा करते थे, कई सारे भाट रहा करते थे। और चारण और भाट आप जानते हो, इनका संबंध कहीं न कहीं अपने राजपूताने के राज दरबारों से हुआ करता था। चारण जाति आपके यशोगान किया करती थी, भाट जाति आपके इनकी वंशावलियां रखने का कार्य करती थी। तो चारण और भाट जो होते थे दोस्तों, ये क्या करते कि आपके इस गेट के बाहर आकर खड़े हो जाते। कौन से गेट के बाहर? जहां से बारात आपकी अब निकलने वाली है वापस ससुराल के लिए। शादी होने के बाद जब विदाई हो रही है उस टाइम की बात मैं आपसे कर रहा हूं। इस राजा के यहां पर रहने वाले जितने भी चारण भाट है वो आपका रास्ता रोककर खड़े हो जाते हैं। और रास्ता रोककर खड़े होते किसके लिए? अपना नेग प्राप्त करने के लिए। नेग आप जानते हो, नेग यानी कि जिसको अपन एक तरह से कह सकते हैं कि शादी के टाइम पे आपकी कई ऐसी जातियां होती है जो अपने यहां पर विवाह में काम करने आती है और उनको बदले में अपने नेग देते हैं। जैसे आप सैन की बात कर सकते हैं, कुम्हार की बात कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी क्या करते थे, बिल्कुल चारण जो है वो करणी माता के पुजारी हुआ करते हैं और करणी माता स्वयं का संबंध भी आपके चारण जाति से ही है। ठीक है, यहां पे देखिए आपकी जो ये चारण भाट है वो यहां पर आके खड़े हो गए बीच रास्ते में, यानी कि पोल को रोक के, और किसके लिए खड़े हुए हैं? नेग को प्राप्त करने के लिए। अब थोड़ी कंफ्यूजन समझना, स्थिति को समझना। बारात खड़ी हुई है, बारात खड़ी हुई है, आपके जो ससुर जी हैं यानी कि जो आपका राजा है वो भी पास में खड़ा हुआ है, लड़के के पिताजी भी खड़े हुए हैं, इतना सारा पूरी समाज खड़ी हुई है। और इतनी समाज के सामने अगर ये चारण भाट सपोज मान लीजिए कि इन राजा से कुछ मांगेगा नेग के रूप में, तो क्या राजा मना कर देगा? नहीं कर पाएगा भाई, क्योंकि अगर मना करता है तो बारात के सामने, समधीजियों के सामने भी इंसल्ट होती है। तो नेग जो ये चारण भाट मांगते थे वो आपका राजा महाराजा दे दिया करता था। पहले तो क्या मांगते थे, छोटी मोटी जैसे कभी सोना चांदी मांग लिया, हल्का फुल्का काम हो गया। लेकिन जैसे जैसे इन चारण भाटों का प्रभाव बढ़ता गया, वैसे वैसे इनकी डिमांड भी बढ़ती गई। कभी तो आप जैसे मान लीजिए जागीर के रूप में कई सारे गांव मांग लेते, कभी कभी आपके हाथी घोड़े मांग लेते, कभी कभी तो ऐसा होता था कि आपके रियासत का आधा हिस्सा भी इनके द्वारा मांग लिया जाता था। अब जो राजा महाराजा हैं ये बेचारे आपके शंका शर्म के कारण इनको वो सारी चीजें प्रदान कर दिया करते थे, भले इच्छा नहीं होती तो भी इनको नेक के रूप में दे दिया करते थे। और ये जो देना था, यानी कि आपके इन चारण भाटों की डिमांड पर इनको जो चीज दी जा रही है वही आपकी क्या कहलाती थी, वही आपकी त्याग प्रथा कहलाती थी। सीधी सी डेफिनेशन क्या बनती है, पुत्री के विवाह पर, पुत्री के विवाह पर पिता द्वारा या ठिकानेदार द्वारा या राजा महाराजा भी आप कह सकते हो, चारण भाटों को दी जाने वाली लाग अथवा नेग त्याग प्रथा कहलाती थी। प्रारंभ में तो इसका रूप बहुत सीमित था, लेकिन समय के साथ इसका रूप बहुत ज्यादा बढ़ता गया और इतना बड़ा दोस्तों कि यहां पर आपके राजा महाराजा बेचारे घर पे कन्या पैदा होते ही उसकी हत्या करने लग गए थे। कारण क्या था? क्योंकि भाई हो सकता है चारण भाट तो कुछ भी मांग ले लाग में, तो इस कारण क्या होता था कि कन्यावध को भी बढ़ावा मिला था। अब हुआ क्या देखो कि किसी भी चीज की अति होती है दोस्तों तो उसका अंत जरूर हो जाता है, और यहां पर भी ऐसा ही हुआ। बात आती है अपने मारवाड़ की, यानी कि जोधपुर रियासत की, और इस जोधपुर रियासत में, इस जोधपुर रियासत में इस प्रथा को निषेध करने का प्रयास किया गया। कब किया गया था? 1841 में। 1841 में आपकी इस प्रथा को रोकने का प्रयास किया गया, और किस रियासत के द्वारा किया जाता है? जोधपुर के द्वारा। यानी कि 1841 में त्याग प्रथा को, 1841 में त्याग प्रथा को प्रतिबंधित किया गया है। और किसने किया है थोड़ा समझना। यहां पर आपका जोधपुर, और जोधपुर में आपकी इसको ब्लॉक कौन करता है? तो ये करती है वॉल्टर कृत राजपूत हितकारिणी सभा। वॉल्टर कृत राजपूत हितकारिणी सभा, इस राजपूत हितकारिणी सभा के द्वारा आपकी इस प्रथा को रोकने का प्रथम प्रयास किया गया है। इस प्रथा को रोकने का प्रथम प्रयास किया गया है। 1841 में त्याग प्रथा को जोधपुर रियासत द्वारा सबसे पहले प्रतिबंधित किया गया था, और सबसे पहले प्रतिबंधित करने वाली संस्था कौन थी? तो वॉल्टर कृत, यानी कि अंग्रेज अधिकारी वॉल्टर के द्वारा बनाई गई राजपूत हितकारिणी सभा के प्रयासों से इस प्रथा को रोका गया है। बिल्कुल जोधपुर वालों ने रोका है इसको। तो यह थी अपनी त्याग प्रथा। त्याग प्रथा के बाद में दोस्तों चर्चा करते हैं थोड़ी और आगे। देखो, त्याग प्रथा के बाद में एक प्रथा अपने पास और आती है। यहां पर एक प्रथा और आती है, बिल्कुल इजी सी प्रथा है, आप सभी जानते हो। प्रथा का नाम क्या आता है दोस्तों? प्रथा का नाम आता है कन्यावध।
प्रथा का नाम आता है कन्यावध प्रथा करके। और कन्यावध एक्चुअली प्रथा नहीं है, कुप्रथा है, लेकिन क्योंकि मैंने प्रथा का हेडिंग ले ली है इसीलिए मैं सारी चीजें इसमें कर रहा हूं। यहां पे देखना आपकी जो आपका कन्यावध है दोस्तों, कन्यावध का मीनिंग आप सभी समझ गए होंगे। घर पर पुत्री के जन्म लेते ही उसकी हत्या कर दिया जाना कन्यावध कहलाता था। और कन्यावध को बढ़ावा देने की दो तीन कारण थे, जैसा कि मैं चर्चा कर चुका हूं आपसे। कन्यावध के अगर मैं कारण की बात करूं तो कारण क्या निकलेगा? एक तो निकलेगी त्याग प्रथा, जिससे बेचारे राजा महाराजा परेशान होकर अपनी पुत्रियों की हत्या करने लगे थे। दूसरा यहां पर कन्यावध का एक और कारण निकलेगा आपका दहेज प्रथा, दहेज प्रथा भी इसका कारण थी। और तीसरा यहां पर आप देखना कि राजा महाराजाओं की अति महत्वाकांक्षा भी, अति महत्वाकांक्षा भी कभी-कभी आपके कन्याओं के वध को बढ़ावा देती थी। देखो लास्ट वाला जो पॉइंट है वो आपको I think समझ में नहीं आया हो तो मैं एक्सप्लेन करता हूं। त्याग प्रथा और दहेज प्रथा आप सभी जानते हो, जिसके कारण कन्याओं की हत्या होती थी। और महत्वाकांक्षा का मतलब क्या है यहां पर, जैसे मान लीजिए मैं जोधपुर का उदाहरण देता हूं आपको। अपने मेवाड़ में एक शासक हुए हैं दोस्तों भीम सिंह जी सिसोदिया करके। इन भीम सिंह जी सिसोदिया की एक कन्या हुआ करती थी जिनका नाम था कृष्णा कुंवर। और जो कृष्णा कुंवर थी, इन कृष्णा कुंवर को इन कृष्णा कुंवर को आपके <clears throat> सगाई जो की जाती है, इनकी सगाई की गई थी आपकी मारवाड़। और मारवाड़ इनकी सगाई की जाती है दोस्तों किससे, तो मारवाड़ सगाई की गई थी इनकी भीम सिंह जी राठौड़ से। देखो मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूं यहां पे। अपना जो राजस्थान है दोस्तों, इस राजस्थान में यहां पर रियासत थी आपकी मारवाड़ और नीचे रियासत थी आपकी मेवाड़। इस मेवाड़ के उस समय शासक चल रहे थे आपके भीम सिंह जी सिसोदिया। नाम सेम है, कंफ्यूज नहीं होना। और इधर मारवाड़ में कौन चल रहे थे? भीम सिंह जी राठौड़ चल रहे थे। तो आपके भीम सिंह जी सिसोदिया की जो कन्या थी जिसका नाम था कृष्णा कुंवर करके, इस कृष्णा कुंवर की सगाई किससे कर दी जाती है दोस्तों? कृष्णा कुंवर की सगाई कर दी गई थी आपके मारवाड़ के भीम सिंह जी राठौड़ से। सगाई हो गई, लेकिन शादी होती इससे पहले क्या हुआ, भीम सिंह जी राठौड़ की 1803 के लगभग मृत्यु हो जाती है। जब भीम सिंह जी राठौड़ की मृत्यु हुई तब इस कृष्णा की पुनः सगाई की जाती है। कहां पर की गई? पुनः सगाई की जाती है जयपुर। और जयपुर इनकी सगाई की जाती है जगत सिंह जी से। जगत सिंह जी जिन्हें आप सवाई जगत सिंह सेकंड भी कह सकते हो, यहां पे सवाई जगत सिंह जी सेकंड से इनकी कह सकते हो पुनः सगाई कर दी गई। पुनः सगाई की गई। और अब क्या हुआ दोस्तों कि जो अपने पहले वाले यानी कि भीम सिंह जी राठौड़ जिनसे एंगेजमेंट हुई थी, तो भीम सिंह जी राठौड़ की मृत्यु के बाद यहां गद्दी पर कौन बैठा?
इनका छोटा भाई गद्दी पर बैठा जिसे मान सिंह राठौड़ के नाम से जाना जाता है। और मान सिंह जी राठौड़ आपके इस बात पर अड़ गए कि शादी, कृष्णा की जो सगाई हुई थी वो मारवाड़ में हुई थी, तो शादी भी मारवाड़ में होनी चाहिए। और इसी विवाद को लेकर दोस्तों, इसी विवाद को लेकर मेवाड़, जयपुर और आपके मारवाड़ तीनों के बीच में संघर्ष हुआ था। और तीनों के बीच में जो ये संघर्ष हुआ था, इस संघर्ष को हम किस नाम से जानते हैं? 1807 के गिंगोली के युद्ध के नाम से जानते हैं। चाहे गिंगोली का युद्ध कह दो इसको, इसे आप राजपूताने का त्रिपक्षीय संघर्ष भी कह सकते हो, जिसमें अंतिम रूप से जो विजय है वो बताई जाती है आपके जयपुर के जगत सिंह जी सेकंड की। और लास्ट में जब कोई हल नहीं निकला तब अंतिम रूप से आपकी इस कृष्णा कुंवर को जहर दिया जाता है दोस्तों, और जहर देकर इस विवाद को समाप्त किया गया था। मतलब आप समझ सकते हो, देखो कभी-कभी राजा महाराजाओं की राजकुमारियां या बालिकाओं को लेकर भी विवाद फंस जाते थे और ऐसे विवाद को निपटाने के लिए आपका अंतिम रूप से उस बालिका की हत्या करनी पड़ती थी। बाकी तो आप जानते हो भ्रूण में ही हत्या कर देना कन्यावध कहलाता है, लेकिन यहां पर तो आपकी 16 वर्षीय कन्या कृष्णा कुंवर की भी एक तरह से जहर देकर हत्या करवाई गई थी। कारण कुछ भी रहा हो, जहर किसी ने भी दिया हो, डजंट मैटर, लेकिन महत्वाकांक्षा का ही परिणाम था कि कृष्णा कुंवर की यहां पर हत्या करवाई जाती है। तो अपने पास देखो कन्यावध के तीन कारण, त्याग प्रथा, दहेज प्रथा और महत्वाकांक्षा। अब जब कन्यावध हद से ज्यादा सर उठाने लगी तब इसको रोकने का प्रयास किया गया है। और रोकने का प्रयास कब किया गया? रोकने का प्रयास किया जाता है 1833 और 1834 में। 1833 में रोकने का प्रयास किया कोटा रियासत ने, जबकि 1834 में इसे रोकने का प्रयास करती है बूंदी। इसको 1834 में रोकने का प्रयास करती है बूंदी। और समझना थोड़ा, 1833-34 में जो आपके इस कुप्रथा के ऊपर रोक लगाई गई है, तो इस कुप्रथा पर रोक लगाने का क्रेडिट किसको जाता है? इसका क्रेडिट जाता है हाड़ौती के पॉलिटिकल एजेंट, हाड़ौती के पॉलिटिकल एजेंट जिनका नाम क्या था? हाड़ौती के पॉलिटिकल एजेंट जिनका नाम क्या था दोस्तों? हाड़ौती के पॉलिटिकल एजेंट जिनका नाम था, एक तो आपका विलिंगसन, विलिंगसन, और एक नाम आप अच्छे से जानते हो विलियम बेंटिंक, जो कि हाड़ौती से पॉलिटिकल एजेंट के रूप में इसको नहीं जानते, लेकिन ये आपके गवर्नर के रूप में भी जाना जाता था। तो विलियम बेंटिंक और हाड़ौती के पॉलिटिकल एजेंट विलिंगसन के प्रयासों से।
विलिंगसन के प्रयासों से अंतिम रूप से आपके इस पर प्रतिबंध लगाया गया है। और I think अब सारा मैटर आपका क्लियर हो गया होगा। कन्यावध, कन्यावध जो कि अपने राजस्थान की एक कुप्रथा थी दोस्तों, जहां पर कन्याओं के जन्म लेते ही इनकी हत्या करवा दी जाती थी। और इस कन्यावध पर प्रतिबंध लगाने का जो प्रयास है वो पहली बार करती है आपके हाड़ौती, यानी कि 33 में कोटा, 34 में बूंदी। और यहां पर अंग्रेजों का सपोर्ट बड़ा रहा था, जिसमें विलियम बेंटिंग और हाड़ौती के पॉलिटिकल एजेंट विलिंगसन के द्वारा इस पर प्रतिबंध लगाने का कार्य किया गया है। तो कन्यावध जो था दोस्तों, ये आपकी तीसरी प्रमुख कुप्रथा थी जिसकी चर्चा मैंने आपसे की। और अब बात करता हूं मैं नेक्स्ट कन्यावध के बाद में दोस्तों एक प्रथा और आती है अपनी, बड़ी जोरदार वाली प्रथा है और I think आप सभी इसके बारे में जानते होंगे। नाम आता है डाकन प्रथा करके। डाकन प्रथा करके नाम आता है दोस्तों। और डाकन प्रथा आप में से एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जिसने नाम नहीं सुना हो। और विशेष रूप से जो अपने मेवाड़ से बिलोंग करते हैं, इन मेवाड़ वालों को तो डाकन के बारे में पूरा पता है कि भाई डाकन क्या होती है। हाँ भाई, घरवाली को डाकन मत बोल देना, शाम को रोटियां भी खाने जाना है वापस घर पे। डाकन जो होती है दोस्तों एक्चुअली क्या है आपके, जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए कि आपकी कोई एक विधवा महिला है, एक ऐसी विधवा महिला जो कि बेचारी जिसके आगे पीछे कोई नहीं है, वो अपना अकेली जिंदगी निकाल रही है जैसे तैसे है, लेकिन गांव के कुछ लोग, गांव के कुछ लोग क्या करते हैं कि उसके ऊपर डाकन होने का आरोप लगा देते हैं कि भाई ये तो डाकन है, मेरे छोरे छोरी को खा गई, या ये डाकन है मेरे नजर लगा देती है, या ये डाकन है जब भी मैं काम पे निकलता हूं सामने मिल जाती है तो मेरा पूरा काम बिगड़ जाता है। ऐसे किसी ब्लेम को लगाकर एक महिला को आप कह सकते हो कि सामाजिक प्रताड़ना दी जाती और उसे डाकन कहा जाता। और डाकन प्रथा आप जानते हो दोस्तों विशेष रूप से कहां पर प्रचलित थी? यह आपकी विशेष रूप से मेवाड़ में प्रचलित थी। यह विशेष रूप से मेवाड़ में प्रचलित थी। आज भी जैसे मैं पढ़ाता हूं उस टाइम बच्चे बोलते हैं कि सर आज भी हमारे साइड में चलती है उधर, जहां पे विशेष रूप से आपका सलुम्बर, जाडोल, पलासिया, यानी कि अपने जो ऐसे क्षेत्र जहां पर आदिवासी क्षेत्र ज्यादा पड़ता है या फिर मेवाड़ का अपना जो दक्षिण वाला पार्ट है वहां पर ये चीजें ज्यादा देखने को मिलती है। देखो समझना, मेवाड़ में प्रचलित थी आपकी ये प्रथा। और होता क्या है डाकन कि <clears throat> समाज की किसी समाज की किसी महिला पर, समाज की किसी महिला, और विशेष रूप से विधवा हुआ करती थी दोस्तों, समाज की किसी महिला पर डाकन का आरोप लगाकर, डाकन का आरोप लगाकर उसकी हत्या कर दी जाती थी। डाकन का आरोप लगाकर उसकी हत्या कर दी जाती थी। और ये उसकी हत्या कर दी जाती थी दोस्तों यही आपकी किस प्रथा के नाम से जानी जाती है? डाकन प्रथा के नाम से जानती है। बिल्कुल भील मीणा और जो आदिवासी क्षेत्र है दोस्तों, भील मीणा का ही ठेका नहीं है, जो आदिवासी क्षेत्र में वहां पर जो अशिक्षित लोग हैं उनमें ये चीज आपको ज्यादा देखने को मिल सकती है और विशेष रूप से अपने बैकवर्ड गांव में ये थोड़ा ज्यादा ही चलता है। डाकन वगैरह बोल देते हैं किसी भी महिला को और उसके ऊपर सामाजिक प्रताड़ना लगा दी जाती है, तो इसकी हत्या कर दी जाती थी। अब देखो समझना, डाकन प्रथा वैसे तो आपके मेवाड़ में बहुत ज्यादा हावी हो गई थी, लेकिन इस पर भी रोकने का प्रयास लगा गया और इसको भी रोकने या प्रतिबंधित करने का जो प्रयास है दोस्तों वो मेवाड़ में ही होता है। और किसके टाइम पे होता है? यह प्रयास होता है मेवाड़ महाराणा, मेवाड़ महाराणा स्वरूप सिंह जी के समय, मेवाड़ महाराणा स्वरूप सिंह जी के समय इसे प्रतिबंधित किया गया था। और इसे प्रतिबंधित कौन करता है? देखो समझना, प्रतिबंधित किया गया और इसको प्रतिबंधित करने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? इसको किया जाता है जेसी ब्रुक। जेसी ब्रुक नामक एक अंग्रेज अधिकारी था दोस्तों। जेसी ब्रुक नामक अंग्रेज अधिकारी द्वारा अठारह सौ तिरपन के लगभग, अठारह सौ तिरपन के लगभग जेसी ब्रुक के प्रयासों से इस पर रोक लगी थी। जेसी ब्रुक के प्रयासों से इस पर रोक लगी थी। यानी कि जो डाकन प्रथा है अपनी, उस डाकन प्रथा का संबंध है मेवाड़ से। मेवाड़ में डाकन प्रथा आपकी बहुत ज्यादा हावी हो रही थी और बहुत ज्यादा हावी हो रही थी दोस्तों, इसी कारण इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया। किसके टाइम पे लगा है? यह प्रतिबंध लगा था आपका मेवाड़ महाराणा स्वरूप सिंह जी के समय। और मेवाड़ महाराणा स्वरूप सिंह जी के समय ये प्रतिबंध लगाने वाले कौन थे? तो ये प्रयास करने वाले व्यक्ति थे आपके जेसी ब्रुक जी, जिनके द्वारा इस प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था। बाकी और कोई बड़ा मैटर नहीं है अपनी डाकन प्रथा से जिसको मैं चर्चा कर सकूं। देखिए नेक्स्ट बात करते हैं अगली अगली एक प्रथा और है दोस्तों जिसकी चर्चा भी मैं आपसे करूंगा। और अगली प्रथा कौन सी है आपकी? नाम आता है समाधि प्रथा। नाम आता है समाधि प्रथा करके। और समाधि प्रथा आप सभी जानते हो क्या होता है। ब्रुक है ये, क्रुक नहीं है, ब्रुक है। जैसी ब्रुक करके एक व्यक्ति आता है जिसके द्वारा इसको रोका गया है। क्रुक जो है वो अलग है, सर विलियम क्रुक वो पूरा अलग मैटर है, ये आपका ब्रुक है, जैसी ब्रुक। देखो समाधि प्रथा और समाधि प्रथा की जब चर्चा करते हैं दोस्तों तो समाधि प्रथा का मीनिंग आप सभी अच्छे से जानते हैं। विशेष रूप से अपने हिंदू जो समाज है उसमें भी समाधि प्रथा का एक अलग ही महत्व है।
जैसे अपने कई सारे लोक देवता हैं जिन्होंने भी समाधियां ली है। बाबा रामदेव जी का उदाहरण ले लीजिए आप, इन्होंने भी समाधि ली थी आपकी। समाधि का मतलब क्या होता है दोस्तों कि कोई ऐसा व्यक्ति जो कि धार्मिक भावना के चलते, जबरदस्ती नहीं कह रहा हूं मैं, धार्मिक भावना के चलते अपनी मर्जी से या तो जल या फिर भूमिगत होकर अपनी देह को त्याग दे, वह समाधि लेना कहलाता है। यानी कि धार्मिक भावना के चलते यदि कोई व्यक्ति जल अथवा भूमिगत होकर अपने प्राण त्याग देता है तब उसे हम समाधि लेना कहते हैं। और समाधि लेने का रिवाज दोस्तों अपने विशेष रूप से संत संप्रदाय में ज्यादा था। यानी कि आप कह सकते हो संत एवं संत एवं साधुओं द्वारा, संत एवं साधुओं द्वारा भूमिगत होकर, भूमिगत होकर अथवा जल में बैठकर, जल में बैठकर देह त्याग देना, जल में बैठकर देह त्याग देना समाधि प्रथा कहलाती है। जल में बैठकर देह त्याग कर देना समाधि प्रथा कहलाती है। अब थोड़ा समझना, देखो बिल्कुल डालीबाई रामदेव जी ये सारे आपके समाधि लेने वाले लोग ही थे। और अगर और थोड़ी चर्चा करें, देखो जम्बो जी ने भी समाधि ली थी, बिल्कुल आपके चर्चा करेंगे इसकी भी जब संत संप्रदाय थोड़ा अपन मैटर देखेंगे उस टाइम। तो समाधि प्रथा और समाधि प्रथा से थोड़ी और चर्चा करूं दोस्तों, तो समाधि प्रथा को भी रोक लगाने का प्रयास किया गया। किसके द्वारा किया जाता है? जयपुर रियासत के द्वारा किया गया था। यानी कि सबसे पहला इस पर जो रोक लगाने का प्रयास किया गया था वो जयपुर रियासत द्वारा किया गया था। जयपुर रियासत द्वारा 1844 में, 1844, 1844 में इस प्रथा पर, इस प्रथा पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास किया गया। इस प्रथा पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास किया गया। और प्रतिबंध लगाने का जो प्रयास किया गया है दोस्तों आपकी जयपुर रियासत के द्वारा, तो यहां पे थोड़ा आप और समझना कि जो अपनी जयपुर रियासत है, तो जयपुर रियासत के शासक जो थे वो तो खैर चाहेंगे ही कि भाई ऐसी प्रथा रुक जाए, लेकिन इसके अलावा भी संत संप्रदाय वाला पार्ट आएगा सर आपके, ज्यादा नहीं, कुछ आपके महत्वपूर्ण जो संत है जैसे पीपा जी हैं, जम्बो जी हैं, आपके दादू दयाल हैं, इन सब की चर्चा मैं करूंगा आपसे, तो बिल्कुल बेफिक्र रहिए आप। यहां पे देखिए अपना जो प्रतिबंध लगाने का प्रयास किया गया है ये आपके किसके द्वारा किया जाता है? समाधि प्रथा पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास किया गया है आपके जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट, क्या नाम था दोस्तों? जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट, जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट और इनका नाम क्या था? इनका नाम आता है आपके पास लुडलो करके। जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट लुडलो के प्रयासों से, लुडलो के प्रयासों से दोस्तों आपका यह संभव हो सका था। यानी कि आपके जयपुर रियासत के जो पॉलिटिकल एजेंट हैं आपके लुडलो, इस लुडलो के प्रयासों से आपके समाधि प्रथा पर रोक लगाने का प्रयास किया गया था पहली बार। और ये आपके अगर चर्चा करूं मैं थोड़ी और ज्यादा तो आप डेट देख के पता लगा सकते हो कि आपके जयपुर में उस समय कौन बैठे होंगे, जयपुर में कौन होंगे मुझे अच्छे से पता है, आप अच्छे से रिप्लाई कर देंगे। नाम था इनका सवाई राम सिंह जी। तो यहां पे चर्चा हुई थी आपकी समाधि प्रथा की, और अब समाधि प्रथा के बाद में मैं चर्चा करता हूं आपसे एक और प्रथा की। समाधि प्रथा के बाद में एक और चर्चा करता हूं मैं आपसे यहां पर कौन सी प्रथा है दोस्तों, तो यह प्रथा है आपकी बाल विवाह। एक प्रथा और आती है आपकी बाल विवाह। और मेरे प्यारे बच्चों आप सभी जानते हो बाल विवाह सबसे ज्यादा कब किए जाते हैं? बाल विवाह सबसे ज्यादा आखातीज पर किए जाते हैं, यानी कि अक्षय तृतीया पर। राजस्थान में ही नहीं बल्कि भारत में सर्वाधिक बाल विवाह, सर्वाधिक बाल विवाह वैशाख तृतीया, आखातीज सॉरी आखातीज पर, या अक्षय तृतीया भी कह सकते हैं इसको, आखातीज या अक्षय तृतीया पर किए जाते हैं। छोटे छोटे बच्चे बेचारे जो भी चड्डी पहनना भी नहीं सीखे उनकी भी शादियां करवा दी जाती थी पहले। आजकल तो खैर सभी मैच्योर हैं, सभी समझदार हैं, तो बहुत गिरावट आई है इस चीज में, लेकिन पहले बहुत ज्यादा होता था। पहले तो आपके जैसे तेजाजी का उदाहरण पढ़ते हैं अपन, तेजाजी के पीले पोतड़ों में ही शादी करवा दी गई थी, यानी कि आप कह सकते हो कि बिल्कुल बाल्यावस्था थी, बिल्कुल साल भर के भी नहीं रहे होंगे उस टाइम ही इनकी शादी करवा दी जाती है। तो आपका ये जो आखा तीज वाला पोर्शन है इस पे सबसे ज्यादा बाल विवाह होते थे। बाल विवाह आप जानते हो दोस्तों कि बाल विवाह का मतलब है सरकार द्वारा जो निश्चित आयु है उससे कम उम्र में विवाह कर देना ही आपका बाल विवाह कहलाता है। और अब यहां पे थोड़ा समझना, बाल विवाह जो है दोस्तों इसको रोकने का प्रयास किसने किया था? इसको रोकने का प्रयास करते हैं दो व्यक्ति। एक तो नाम आता है जोधपुर के सर प्रताप, एक तो नाम आता है जोधपुर के सर प्रताप तथा दूसरे दूसरे अजमेर के हरविलास शारदा, अजमेर के हरविलास शारदा, हरविलास शारदा के प्रयासों से, शारदा के प्रयासों से रोक लगाई गई है। वैसे तो आज भी आपके गांव में चल रहे हैं, लेकिन फिर भी इन्होंने अपनी ओर से कोशिश की थी। शारदा एक्ट बिल्कुल उन्नीस सौ उनतीस है, उससे पहले की जो घटना है वो भी मैं चर्चा कर लेता हूं थोड़ी। यहां पर आप देखना कि जो बाल विवाह है दोस्तों, इस बाल विवाह पर सबसे पहली रोक लगाने का प्रयास किसने किया था? यानी कि प्रथम बार अठारह सौ पिचासी में, अठारह सौ पिचासी में सर प्रताप, सर प्रताप द्वारा प्रयास किया गया। और अंतिम रूप से अगर चर्चा करें तो अंतिम रूप से इस पर एक्ट कौन लेके आया है? अंतिम रूप से एक्ट लेके आए हैं हरविलास जी शारदा। अंतिम रूप से उन्नीस सौ उनतीस में, अंतिम रूप से उन्नीस सौ उनतीस में दोस्तों यहां पर हरविलास शारदा, नाम सभी ने सुन रखा होगा, बड़ा फेमस नाम है, हरविलास शारदा के प्रयासों से शारदा एक्ट बना। प्रयासों से शारदा एक्ट बना है। और जो शारदा एक्ट बना दोस्तों, तो इसी शारदा एक्ट के तहत आपके रोक लगा दी गई है बाल विवाह के ऊपर। बिल्कुल उन्नीस सौ उनतीस का शारदा एक्ट कहलाएगा, लागू उन्नीस सौ तीस में हुआ है, लेकिन एक्ट आपका उन्नीस सौ उनतीस के नाम से ही जाना जाएगा, जो कि आपके हरविलास जी शारदा के प्रयासों से एक्ट लाया गया था। तो चर्चा चल रही थी दोस्तों देखो बाल विवाह की, और बाल विवाह में आपने देखा है कि मैंने दो लोगों के नाम लिए हैं। एक तो अठारह सौ पचासी में सर प्रताप, जिनका संबंध जोधपुर से रहा था, और दूसरे व्यक्ति आपके अंतिम रूप से इस प्रथा को रोकने का कह सकते हैं सफल प्रयास करते हैं उन्नीस सौ उनतीस में हरविलास जी शारदा, जिनके द्वारा शारदा एक्ट बनाकर इस पर रोक लगाने की कोशिश की गई है। विवाह की उम्र भी निश्चित की गई थी एक्ट के अंतर्गत, और वर्तमान में वैसे एक्ट तो चालू है, लेकिन फिर भी कई सारी शादियां अभी भी आपके आखातीज पर भारत में की जाती है। चलिए नेक्स्ट एक चर्चा लास्ट में और कर लेता हूं आप आज से थोड़ी, फिर कल बात करते हैं बाकी की। यहां पे आप देखना अपने पास एक प्रथा और है जिसकी चर्चा मैं आपसे करूंगा, और ये प्रथा कौन सी है दोस्तों? ये प्रथा आती है आपके मानव व्यापार। मानव व्यापार, मानव व्यापार का मतलब क्या है दोस्तों? वैसे तो आप जानते हो कि प्राचीन काल से ही जब अपने मौर्य काल, गुप्त काल चल रहे थे, उस समय से ही कहीं न कहीं दास प्रथा और मानव व्यापार का जो जिक्र है वो सामने आ जाता है। मानव व्यापार का मतलब क्या होगा? मानवों को बेचना, यही मानव व्यापार है, बाकी कोई डेफिनेशन की आवश्यकता है नहीं। और दास प्रथा आप जानते हो, दास बना के रखना वो दास प्रथा कहलाती है। दोनों अलग अलग हैं थोड़ी। तो यहां पर आप देखना कि जो अपनी <clears throat> मानव व्यापार है, इस मानव व्यापार की चर्चा करते हैं दोस्तों, तो यह प्रथा भी अपने राजस्थान में बहुत ज्यादा हावी हुई थी। और जब राजस्थान में प्रथा हावी हुई तब इस पर रोक लगाने का प्रयास किसने किया है? जयपुर रियासत द्वारा।
जयपुर रियासत द्वारा रोक लगाने का प्रथम प्रयास किया गया, रोक लगाने का प्रथम प्रयास किया गया। और यह प्रथम प्रयास आपका कब किया गया था? तो ध्यान रखना यह आपका 1847, 1847, 1847 में आपका ये मानव व्यापार वाला जो सिस्टम है इसको बंद किया जाता है। और 1847 में इसको बंद करने की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आपके जो 1847 के समथिंग आपको पॉलिटिकल एजेंट लुडलो ही देखने को मिलेंगे, जिनके प्रयासों से यह संभव हो पाया है। मतलब आप सीधी सी कह सकते हो कि मानव व्यापार रोकने हेतु लुडलो के प्रयास, लुडलो के प्रयास प्रशंसनीय रहे। इसी बंदे ने आपके सबसे पहले कोशिश की थी कि भाई इस प्रथा को भी रोका जाए, जैसे समाधि प्रथा को रोका गया था वैसे ही 1847 में इस प्रथा को रोकने का भी प्रयास किया गया है। और इसका प्रयास करने वाली भी कौन सी रियासत है दोस्तों? तो ये रियासत थी आपकी जयपुर रियासत। तो आज देखो अपन ने कितनी सारी प्रथाओं की चर्चा कर ली यहां पर। आज मैंने शुरू किया था आपका सबसे पहले यहां पर <clears throat> पहली पहली जो प्रथा थी डावरिया प्रथा, कुंवारी कन्याओं को दहेज में दिया जाना डावरिया कहलाता था। दूसरा त्याग प्रथा, शादी के समय आपके चारण भाटों के द्वारा लिया जाने वाला नेग त्याग प्रथा कहलाता था। कन्यावध की बात करें तो कन्यावध आपका पैदा होते ही बच्ची को या फिर गर्भ में ही उसकी हत्या कर दिया जाना कन्यावध कहलाता है। और चर्चा करूं तो यहां पर कोटा बूंदी के द्वारा आपके रोक लगाने का सबसे पहला प्रयास किया गया। फिर आपकी डाकन प्रथा जिसका संबंध मेवाड़ से है और मेवाड़ में इसको रोका गया है स्वरूप सिंह जी के टाइम पे। समाधि प्रथा जयपुर रोकने के प्रयास करती है। बाल विवाह में सपोर्ट रहा है जोधपुर और अजमेर के हरविलास शारदा का, जहां पे जोधपुर के सर प्रताप का 1885 में योगदान प्रथम योगदान माना जाता है। नेक्स्ट मानव व्यापार की चर्चा करें तो मानव व्यापार आपका जयपुर रियासत रोकने का प्रयास करती है लुडलो के प्रयासों से। तो ये थी दोस्तों अपनी आज की क्लास। मिलता है फिर कल नेक्स्ट सेशन में इसी जोश के साथ। तब तक के लिए सभी को धन्यवाद, सभी को खमागणी, नमस्ते, राम राम।